Hello friends Tech Tridib पर आप सबका स्वागत है। सो, आप अगर 13000 के अंदर एक बेस्ट smartphone बाई करना चाहते हो तो बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो क्योंकि यहाँ पर मैं टॉप फोर बेस्ट smartphone के बारे में बात करने वाला हूँ जो कि आता है 13000 के अंदर। सो, सभी डिवाइसेस के बारे में जानने से पहले आप अगर चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना। सो थर्टीन थाउजेंड के अंदर यहाँ पर जो पहला smartphone है, ये है Realme Narzo 50A इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस चल रहा है twelve thousand four hundred and ninety nine rupees. So ये device 4G network and 6.5 inch का आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले के साथ आता है। और इसका मैं अगर प्रोसेसर की बात करूँ तो ये डिवाइस पार्ट बाई है MediaTek Helio G85 processor के साथ, जो कि इस प्राइस रेंज के अंदर 12 नैनोमीटर का एक अच्छा गेमिंग प्रोसेसर भी है। इसी के साथ फोर जी का RAM and one twenty eight G का स्टोरेज दिया गया है। एंड ये रन करता है Android 11 and Realme UI 2.0 OS के साथ। सो अब बात करता हूँ इसके कैमरे के बारे में तो यहाँ पर काफ़ी बढ़िया कैमरा देखने को मिलता है 50 M P plus two M P and two M P and इस कैमरा से आप ten eighty P sixty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। इसी के साथ इसके फ्रंट साइड पे एट एम पी का कैमरा दिया गया है एंड इससे आप ten eighty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और ये सिक्स थाउजेंड एम एच का powerful battery and eighteen watt fast charging के साथ आता है। और U S B type C two point zero charging port and rear mounted fingerprint sensor दिया गया है। सो अब बात करता हूँ नेक्स्ट डिवाइस के बारे में तो थर्टीन थाउजेंड के अंदर यहाँ पर जो नेक्स्ट डिवाइस है, ये है Redmi 10 Prime। इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस चल रहा है twelve thousand four hundred and ninety nine rupees. So ये device 4G network and 6.5 inch का big IPS LCD display के साथ आता है। एंड इसके फ्रंट साइड पे गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। और इसका जो डिस्प्ले रिफ्रेश रेट है, ये है 90 हर्ट्ज। सो इसका मैं अगर प्रोसेसर की बात करूँ तो ये डिवाइस पार्ट बाई है MediaTek Helio G eighty eight processor के साथ। एंड ये प्रोसेसर भी मीडियाटेक का 12 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी बेस्ड एक गेमिंग सीरीज का प्रोसेसर है। इसी के साथ फोर जी बी का RAM and sixty four G B का स्टोरेज दिया गया है। एंड ये रन करता है Android 11 and M I U I twelve point five के साथ। सो अब बात करता हूँ इसके कैमरा के बारे में तो इसका जो मेन कैमरा है, यहाँ पर क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है 50 M P plus eight M P plus two M P and two M P and इसके फ्रंट साइड पे एट एम पी का कैमरा देखने को मिलता है। और दोनों साइड का कैमरे से ही आप ten eighty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। इसी के साथ ये six thousand M H battery and eighteen watt fast charging के साथ आता है। And U S B type C two point zero charging port और phone के साइड पे फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है।
सो, आप अगर इसे बाय करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में सभी का लिंक है, वहां से जाकर चेकआउट कर सकते हो। सो 13000 के अंदर यहाँ पर जो नेक्स्ट डिवाइस है ये है सैमसंग गैलेक्सी एफ ट्वेल्व। इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस चल रहा है eleven thousand nine hundred and thirty nine rupees. So ये device four G network and six point five inch का P L S I P S display के साथ आता है। एंड इसका जो डिस्प्ले रिफ्रेश रेट है ये है 90 हर्ट्ज और इसके फ्रंट साइड पे गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। सो अब बात करता हूँ इसके प्रोसेसर के बारे में, तो ये डिवाइस पार्ट बाई है एक्सिनोस 850 प्रोसेसर के साथ, जो कि एक सैमसंग का 8 nanometer technology based powerful processor है। इसी के साथ फोर जी बी का रैम एंड सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज दिया गया है। एंड ये रन करता है Android 11 and one U I three point one O S के साथ। सो इसका मैं अगर कैमरा की बात करूँ तो यहाँ पर भी काफ़ी बढ़िया कैमरा देखने को मिलता है, forty eight M P plus five M P and two M P and two M P. और इसके फ्रंट साइड पे एट एम पी का कैमरा दिया गया है। एंड दोनों कैमरा से ही आप ten eighty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। एंड इसका जो बैटरी है यहाँ पर सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी दिया गया है फिफ्टीन वाट फास्ट चार्जिंग के साथ। इसी के साथ U S B type C two point zero charging port and phone के साइड पे फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। सो, यहाँ पर जो नेक्स्ट डिवाइस है यह है इन्फिनिक्स हॉट टेन एस। इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस चल रहा है twelve thousand forty nine rupees. So ये device four G network and six point eight two inch का big I P S L C D display के साथ आता है। एंड इसका जो डिस्प्ले रिफ्रेश रेट है यह है नाइन्टी हर्ट्ज। सो इसका मैं अगर प्रोसेसर की बात करूँ तो ये डिवाइस पार्ट बाई है MediaTek Helio G eighty five processor के साथ, जो कि एक मीडियाटेक का 12 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी बेस्ड एक गेमिंग सीरीज का प्रोसेसर है। इसी के साथ सिक्स जी बी का रैम एंड सिक्सटी फोर जी बी का स्टोरेज दिया गया है। एंड ये रन करता है Android 11 and X O S seven point six के साथ। सो इसका मैं अगर कैमरा की बात करूँ तो यहाँ पर forty eight M P plus two M P and A I camera दिया गया है। और इसके फ्रंट साइड पे एट एम पी का कैमरा देखने को मिलता है। एंड दोनों साइड का कैमरा से ही आप ten eighty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। इसी के साथ ये six thousand M H battery and rear mounted fingerprint sensor के साथ आता है। सो फ्रेंड्स, ये फोर डिवाइस में से कौन सा आपका अच्छा लगा कमेंट में जरूर बताना। एंड ऐसा ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना।